Hello friends, welcome to my Varun kitchen. तो आज हम बनाने जा रहे हैं आलू और सूजी का बेहद टेस्टी नाश्ता। यह टेस्टी होने के साथ ही बहुत ही हेल्दी होता है ये नाश्ता, बहुत ही अच्छा होता है। हमने चार मीडियम साइज़ का आलू लिया है और एक हरी मिर्ची है और एक छोटा सा प्याज है और हमने कुछ पुदीने के पत्ते लिए हैं। आप इसकी जगह धनिया पत्ती यूज़ कर सकते हैं। अब हम प्याज को और आलू को दोनों को कद्दूकस कर लेंगे। अब हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। हमें एकदम पतले स्लाइस में इसको करना है, आप देख सकते हैं हम छोटे होल में कर रहे हैं। आप देख सकते हैं हमने आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब हम प्याज को भी कद्दूकस कर लेंगे। हमने प्याज को कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें कटी हुई बारीक हरी मिर्ची डालेंगे और पुदीने के पत्तों को डालेंगे। अगर आपके पास सूजी नहीं है तो आप मैदा डाल सकते हैं या फिर कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा कलर के लिए डालेंगे हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और नमक को आप स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं और थोड़ा सा गरम मसाला और एक चम्मच नींबू का रस। आप इसमें अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हम इसको मिक्स कर देंगे। हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है क्योंकि आलू में मॉइस्चर होता है, आलू में पानी छोड़ता है। हमने पैन को गैस पर रख दिया है। अब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे और ऑयल को हमें अच्छे से पूरा फैला देना है। हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसको ऐड करेंगे और इसको अच्छे से फैला देंगे। हमने इसको अच्छे से फैला दिया है। अब हम इसको तीन मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर ढककर। तीन मिनट हो गया है। अब हम इसको पलट देंगे। आप देख सकते हैं कितना दिखने में टेस्टी लग रहा है। अब इसको हमें दो से तीन मिनट तक ऐसे ही पकाना है। अब ये रेडी हो गया है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी बना हुआ है, देख सकते हैं।
अगर आपको हमारी यह रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.